नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं बच्चों के दांत निकलने की उम्र, लक्षण व उपाय। दोस्तों, जब बच्चों के पहली बार दांत निकलते हैं तो उन्हें अलग अलग दर्द से गुजरना पड़ता है। हालांकि छोटे बच्चे बोल नहीं सकते, लेकिन रोकर अपनी बात समझाने का प्रयास करते हैं। वहीं कई बार माता-पिता के लिए उनका दर्द समझना मुश्किल हो जाता है। आज हम अपने वीडियो के माध्यम से आपके बच्चों के दांत के निकलने के समय जो दर्द और पीड़ा उन्हें सहन करनी होती है उसके बारे में पूर्ण रूप से जानकारी देने का प्रयास करेंगे। ऐसा माना जाता है कि बच्चों के दूध के दांत छह माह की आयु में निकलने शुरू हो जाते हैं। वहीं कुछ बच्चों के दांत चार माह की आयु में भी निकल जाते हैं। बच्चों के दांत तब निकलते हैं जब दांत मसूड़ों के अंदर से बाहर की ओर आते हैं। और ये भी बताएंगे कि उनके दांत कब निकलने शुरू होंगे और किस प्रकार से उनको दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। शिशु के पहली बार दांत कब निकलते हैं? ऐसा माना जाता है कि बच्चों के दूध के दांत छह माह की आयु में निकलने शुरू हो जाते हैं। वहीं कुछ बच्चों के दांत चार माह की आयु में भी निकल जाते हैं। बच्चों के दांत तब निकलते हैं जब दांत मसूड़े के अंदर से बाहर की ओर आते हैं। बच्चे के दांतों की समयावधि क्या है? सेंट्रल इंसाइजर आठ से बारह महीने का समय निकलने का होता है और छः से सात वर्ष टूटने का। लेटरल इंसाइजर नौ से तेरह महीने निकलने का समय और सात से आठ वर्ष टूटने का समय। कैनिन सोलह से बारह महीने निकलने का समय, दस से बारह वर्ष टूटने का समय। फर्स्ट मोलर तेरह से उन्नीस महीने निकलने का समय, नौ से ग्यारह वर्ष टूटने का समय। सेकंड मोलर पच्चीस से तैंतीस महीने निकलने का समय और दस से बारह वर्ष टूटने का समय। नीचे के दांत सेकंड मोलर तेईस से इकतीस महीने निकलने का समय और दस से बारह वर्ष टूटने का समय। फर्स्ट मोलर चौदह से अठारह महीने निकलने का समय और नौ से ग्यारह वर्ष टूटने का समय। केनिन सत्रह से तेईस महीने निकलने का समय और नौ से बारह वर्ष टूटने का समय। लेटरल साइज दस से सोलह महीने निकलने का समय, सात से आठ वर्ष टूटने का समय। सेंट्रल इंसाइजर छः से दस महीने निकलने का समय और दस से बारह वर्ष टूटने का समय। इसे हम अपने वीडियो में आगे बता रहे हैं टेबल के जरिए, लेकिन ध्यान रहे कि हर बच्चे के दांत निकलने की समयावधि एक समान नहीं होती है। कुछ बच्चों के दांत जल्दी निकल आते हैं तो कुछ बच्चों के दांत देरी से निकलते हैं, इसलिए टेंशन का विषय नहीं है। ऊपर के दांत दांतों की समयावधि सेंट्रल इंसाइजर आठ से बारह, लेटरल इंसाइजर नौ से तेरह, केनिन सोलह से बाईस, फर्स्ट मोलर तेरह से उन्नीस, सेकंड मोलर पच्चीस से तैंतीस। नीचे के दांत सेकंड मोलर 21 से 31 दांतों की समयावधि, फर्स्ट मोलर 14 से 18 दांतों की समयावधि, कैनिन 17 से 23 दांतों की समयावधि, लेटरल इन्साइजर 10 से 16 दांतों की समयावधि, सेंट्रल इन्साइजर 6 से 10 दांतों की समयावधि। शिशुओं में देरी से दांत निकलने में होने वाली समस्या। अगर आपके बच्चों के दांत निकलने में देरी हो रही है तो घबराने की जरूरत नहीं है, इसके कई कारण हो सकते हैं। अगर आपके बच्चे के बाल, त्वचा और हड्डियां सही हैं तो फिर डरने की कोई बात नहीं है। दांतों की देरी से निकलने पर बच्चे के शारीरिक विकास पर काफ़ी फर्क पड़ता है। देरी से दांत निकलने के कुछ कारण। आनुवंशिक, अगर माता-पिता के दांत बचपन में देरी से निकले हों तो बच्चे के दांत भी देरी से निकल सकते हैं। पोषण में कमी, बच्चे के शरीर में पोषण की कमी के कारण दांत देरी से निकलते हैं। समय से पहले जन्म, जिन बच्चों का जन्म समय से पहले होता है उनके दांत भी देरी से निकल सकते हैं। अगर आपकी कोई फैमिली हिस्ट्री नहीं है और आप अपने बच्चे को भरपूर पोषण दे रहे हैं लेकिन तब भी आपके बच्चे के दांत समय पर नहीं निकल रहे हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। शिशु में देरी से दांत निकलने से होने वाली समस्या। अगर आपके बच्चे के दांत निकलने में देरी हो रही है तो घबराने की जरूरत नहीं है, इसके कई कारण हो सकते हैं। अगर आपके बच्चे के बाल, त्वचा और हड्डियां सही हैं तो फिर डरने की कोई जरूरत नहीं है। दांतों के देरी से निकलने पर बच्चे के शारीरिक विकास पर कोई फर्क नहीं पड़ता। देरी से दांत निकलने के कुछ कारण इस प्रकार से है। आनुवंशिक, अगर माता या पिता के दांत बचपन में देरी से निकलते हो तो बच्चे के दांत भी देरी से निकल सकते हैं। पोषण में कमी, बच्चे के शरीर में पोषण की कमी के कारण दांत देरी से निकल सकते हैं, इसलिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं। समय से पहले जन्म, जिन बच्चों का जन्म समय से पहले होता है उनके दांत भी देरी से निकल सकते हैं। अगर आपकी कोई फैमिली हिस्ट्री नहीं है और आप अपने बच्चे को भरपूर पोषण दे रहे हैं लेकिन तब भी आपके बच्चे के दांत समय से नहीं निकल रहे हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। शिशुओं में दांत निकलने के लक्षण। जब बच्चों के दांत निकलते हैं तब उनके मसूड़े थोड़े सूज जाते हैं और उनमें दर्द भी होता है। यह दर्द दांत निकलने के 3 से 6 दिन पहले होता है और दांत निकलने के बाद चला जाता है। कुछ बच्चों के दांत आराम से निकल आते हैं जबकि कुछ को दर्द का सामना करना पड़ता है। दांत निकलने के कुछ लक्षण अब हम आपको बताने जा रहे हैं। मसूड़ों में सूजन, मसूड़े सूजकर लाल रंग के हो जाते हैं जिस कारण दर्द होता है। लार टपकना, इस दौरान बच्चे के मुंह से ज़्यादा लार टपकती रहती है। जब तक दांत नहीं निकल जाता तब तक लार निकलती रहती है और बाद में ठीक हो जाती है। कानों को खींचना, मसूड़ों में दर्द होने की वजह से बच्चों के कानों में भी दर्द होता है क्योंकि कानों और मसूड़ों का एक ही नर्वस सिस्टम होता है। इस वजह से बच्चे अपने कान खींच सकते हैं।
ज़्यादा काटना और चबाना। मसूड़ों में दर्द होने की वजह से बच्चे ज़्यादा काटते हैं, साथ ही खिलौने व कपड़े आदि चबाते हैं ताकि उन्हें दर्द से राहत मिल सके। इस दर्द की वजह से बच्चे बार बार रोते भी रहते हैं। कम खाना, तरल पदार्थ ग्रहण करने और खाना चबाने की वजह से बच्चों के मसूड़ों में और भी ज़्यादा दर्द हो सकता है, जिस वजह से बच्चे ठीक से कुछ खाते नहीं हैं। ऐसा करने से उनकी सेहत पर असर पड़ता है। गाल खींचना, मसूड़ों में दर्द के कारण बच्चे अपने गालों और ठोड़ी को खींचते हैं ताकि उन्हें मसूड़ों में होने वाले दर्द में कुछ आराम मिले। रेसेस, ज़्यादा लार टपकने की वजह से बच्चों के मुंह और छाती के आसपास रेसेज हो जाते हैं, जिसकी वजह से बच्चे और भी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। इन सब लक्षणों के अलावा अगर आपका बच्चा लगातार रोता रहे या आपको उसके स्वास्थ्य में ज़्यादा उतार चढ़ाव दिखाई दे तो आप डॉक्टर के पास जाएं, ये आपके लिए बेहतर विकल्प होगा। आपके शिशु के दांत दर्द को कम करने के लिए घरेलू उपचार। अपने बच्चे को दर्द में देखना किसी भी माता-पिता के लिए दुखदाई होता है। उस दर्द को दूर करने के लिए हम आज आपको कुछ उपचार बताते हैं। चबाने के लिए नरम और गीला कपड़ा। अपने बच्चे को साफ सुथरा नरम और गीला कपड़ा चबाने के लिए दे। इसके अलावा ठंडी चीज़ों से बच्चे का दर्द कम होने में मदद मिल सकती है और उसकी चबाने की इच्छा भी पूरी हो जाती है। ठंडा खाना या आइसक्रीम। अगर आपके बच्चे ने ठोस खाना खाना शुरू कर दिया है तो आप अपने बच्चे को मेस टीथर दे सकती है, जिसमें आप कुछ खाना या आइसक्रीम डालकर बच्चे को चूसने के लिए दे सकती हैं। मालिश। आप अपने बच्चे के मसूड़ों पर साफ उंगली से मालिश कर सकती है। इससे बच्चों के मसूड़ों को अपने दर्द में राहत मिलेगी। ज़्यादा प्यार करें। आपका बच्चा कितना भी बीमार हो लेकिन उसे अपने माता-पिता के प्यार की हमेशा जरूरत होती है। बच्चे को गले लगाएं और प्यार दें। आपका प्यार बच्चे के दर्द को दूर कर सकता है। ठोस खाना। दही व सेब से बनी सॉस दर्द कम करने में मदद कर सकती है। बच्चे का ध्यान रखें। अपने बच्चे को नया खिलौना दें और ज़्यादा से ज़्यादा समय बच्चे के साथ बिताएं। इससे बच्चे का ध्यान दर्द की जगह आपके साथ खेलने में लग जाएगा। बादाम का एक्सट्रैक्ट। थोड़ा सा बादाम का एक्सट्रैक्ट ले, उसमें कुछ बूंदे पानी की मिला दे। अब एक साफ कपड़ा ले और इस मिश्रण को कपड़े पर डालें। इस कपड़े को अपने बच्चे के मसूड़ों पर हल्का हल्का लगाएं। बच्चे को दर्द में राहत प्राप्त होगी। शिशु के दांतों की देखभाल। बच्चों के दूध के दांत नाजुक होते हैं और उनका ध्यान पक्के दांतों से ज़्यादा रखना पड़ता है। अगर बच्चों के दांत का ध्यान शुरुआत से ही रखा जाए तो पक्के दांत निकलने पर उन्हें कोई परेशानी नहीं होती। दांतों की देखभाल के लिए अब हम आपको कुछ टिप्स दे रहे हैं। नरम कपड़े से बच्चों के मसूड़ों को साफ करें। इससे बच्चे के नाजुक मसूड़ों को नुकसान भी नहीं होगा और मसूड़ों की सफाई भी अच्छी से हो जाएगी।
बच्चे की प्लेट, चम्मच और कटोरी को अलग रखें। बच्चों के बर्तन और कोई उपयोग ना करें क्योंकि इससे उन्हें इन्फेक्शन हो सकता है। ऐसा खाना दें जो विटामिन और मिनरल से भरपूर हो। इस तरह के खाने से आपके बच्चे के दांत और भी ज़्यादा मजबूत बनेंगे। आपके बच्चे को कैल्शियम, फ्लोराइड, फास्फोरस और विटामिन डी की जरूरत होती है। इनसे बच्चे के दांत मजबूत बनते हैं और मसूड़े भी मजबूत होते हैं। बच्चों को खाने पीने के लिए मीठी चीज़ें ना दें, इससे उनके दांतों में कैविटी होने की आशंका बढ़ जाएगी। जब बच्चे के 20 दांत निकल आएँ तब डेंटल चेकअप करवाएं। अपने बच्चे को बोतल की जगह कप से या चम्मच या कटोरी से दूध पिलाने की कोशिश करें। बोतल से दूध पीने की वजह से दांतों को नुकसान पहुंचता है क्योंकि दूध मुंह और दांतों के हर छोटे से छोटे हिस्से में चला जाता है और लंबे समय तक रहता है। जब बच्चे की आयु 12 से 24 महीने के बीच हो तभी से उसकी बोतल से दूध पीने की आदत छुड़ाने की कोशिश करें। मीठी दवाइयों की वजह से भी बच्चों के दांत खराब हो जाते हैं क्योंकि वो दांतों में चिपक जाती है, इसलिए दवाइयाँ देने के बाद बच्चे को कुल्ला जरूर करवाएं। जब बच्चा 18 महीने का हो जाए तब आप बच्चे को ब्रश करवाने में मदद कर सकती हैं। शिशु के दांतों को ब्रश करना, जैसा कि पहले भी कहा है कि बच्चों के दांतों की खास देखभाल करनी पड़ती है। दांत निकलने से पहले ही मसूड़ों को उंगली से साफ करें और नरम व साफ कपड़े को थोड़ा गीला करके मसूड़े साफ रखें। जब आपके बच्चे के कुछ दांत निकल आए तब आप उसे ब्रश करवाना शुरू कर दें। जब बच्चा 3 साल की उम्र का हो जाए तब आप बच्चे जब बच्चा 3 साल की उम्र का हो जाए तब आप बच्चे को ब्रश करवाते समय पेस्ट की मात्रा को थोड़ा ज़्यादा कर सकते हैं। आप बच्चे को फ्लोराइड सप्लीमेंट भी दे सकते हैं। ज़्यादा या कम फ्लोराइड से आपके बच्चे की दांतों की परत खराब होने की आशंका बढ़ जाती है, इसे फ्लोरोसिस कहा जाता है। अपने बच्चों को दिन में 2 बार ब्रश कराने की आदत डालें, जिसकी वजह से आपके बच्चे के जो दांत हैं वो हमेशा स्वस्थ रहेंगे। बच्चे को यह भी बताएं कि टूथपेस्ट को खाना नहीं है क्योंकि इससे नुकसान होता है। बैक्टीरिया से बचाने के लिए बच्चे का टूथब्रश हर 3 महीने में बदल डालें। अगर बच्चे को बचपन से ही दांतों को साफ रखने की आदत लग जाएगी तो उसके दांत लंबे समय तक उसका साथ देंगे। beby के दांतों से जुड़े मिथक। बच्चों के दांतों को लेकर लोगों में कई तरह के मिथक हैं जिनके बारे में हम आपको सही जानकारी देने की कोशिश कर रहे हैं। मिथक, अगर बच्चे के ऊपर वाले दांत पहले निकल आते हैं तो उसके मामा की किस्मत खराब हो जाती है। इसमें सच्चाई, एक छोटा सा दांत इंसान की किस्मत को नहीं बदल सकता। मिथक, कई लोग मानते हैं कि पहला दांत निकलने के दौरान जो दर्द होता है वो अच्छा नहीं होता, इसलिए भगवान को मुर्गे की बलि दी जाती है।
सच्चाई, ऐसी कई तरह की धारणाएं हैं जिनके पीछे कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है। मिथक, अगर बच्चे का दांत नि, जल्दी निकल आता है तो उसके भाई बहन जल्दी ही पैदा होते हैं। सच्चाई, विज्ञान कहता है कि जब बच्चा छः महीने का होता है तब उसके दांत निकलने शुरू होते हैं। कुछ मामलों में दांत थोड़ा पहले निकल आते हैं और इनका भाई बहन आने से कोई संबंध नहीं है।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।